नमस्कार, आप ये सीधी लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के जिले यमुनानगर के नेशनल हाईवे की तस्वीरें हैं। आप सभी को जानकारी दे दें कि एक रास्ता रदौर की तरफ जाता है और दूसरा रास्ता सहारनपुर की तरफ जाता है। एक बार बढ़ती कीमतों को लेकर, जी हां, किसानों ने मांग की है कि किस तरीके से गन्ने की कीमतों को बढ़ाया जाए। उसके सानिध्य में भारतीय किसान यूनियन टिकैत ने जो है आज रोड जाम करने का जो है फैसला लिया था और आप सभी को जानकारी दे रहे हैं कि जहां तक आप अपनी नज़र दौड़ाएंगे वहां तक जाम की स्थिति उत्पन्न होती हुई नजर आ रही है। आप सभी को जानकारी दे दें कि विश्वकर्मा चौक के नज़दीक हम लोग स्थित हैं और आप देख सकते हैं कि जाम की स्थितियां यहां पर होती नजर आ रही हैं। हाईवे पूरी तरीके से जाम हो चुका है। तो आप सभी को जानकारी देते हैं, मौके पर प्रशासन भी तैनात है और आप सभी को जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं कि नेशनल हाईवे की तस्वीरें दिखाएं तो आप लोगों को देखेंगे कि किस तरीके से जाम की स्थितियां उत्पन्न हो चुकी हैं। किसानों ने अपने गन्ने से भरी ट्रॉली जो है लगा दी है और अपना जो है पूरी तरीके से यहां पर बैठ चुके हैं। अग्निशमन विभाग की बात की जाए तो अग्निशमन विभाग की जो है गाड़ियां मौके पर लगा दी गई है, पुलिस फोर्स मौके पर तैनात है और कहीं ना कहीं भारतीय किसान यूनियन तमाम अपने गन्ने के मूल्य को लेकर यहां पर प्रदर्शन करता हुआ नजर आ रहा है। आप ये तस्वीरें देख सकते हैं, नेशनल हाईवे पर विरोध प्रदर्शन होता हुआ नजर आ रहा है। मेरी सभी से अपील है जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करते रहिएगा।
और यहाँ पर उपस्थित सभी मेरे किसान साथी, मैं समझता हूँ कि हमारी स्थानीय पुलिस की ड्यूटी है वो इसलिए है कि जितना माइनिंग माफिया है उसकी रक्षा की जाए और किसान का शोषण करवाया जाए।
तो आप लोगों को दिखाने का प्रयास करते हैं कि समस्त जो किसान हैं वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं। नेशनल हाईवे बताया जाता है जो कि पुराना नेशनल हाईवे था, सहारनपुर से जाता है, सहारनपुर की ओर जाता है और एक रास्ता रदौर की ओर जाता है जहाँ पर भारतीय किसान यूनियन जो है सुभाष गुज्जर जिसके राष्ट्र बता दें अध्यक्ष हैं, वो यहाँ पर जो है पूरा प्रदर्शन करते हुए नजर आ रही है।
और सरकार ने इनकी यही ड्यूटी लगा रखी है। ये नहीं कि किसान को उसका हक मिले, उसको न्याय मिले, उसको जस्टिस मिले, आम जनता को न्याय मिले, उसके लिए नहीं, सिर्फ इसलिए है कि डरा धमकाकर इस प्रजातंत्र प्रणाली का गला घोटा जाए और डरा कर अपना राज कायम किया जाए।
बता दें प्रदेश अध्यक्ष रतन मान की अगुवाई में ये जो है पूरा प्रदर्शन होता हुआ नजर आता है, जिसमें भारतीय किसान यूनियन जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। और कहीं ना कहीं आप सभी को जानकारी दे दें कि बढ़ रही कीमतों से, जी हां, गन्ने की कीमतें सरकार के द्वारा नहीं बढ़ा रही जा रही, जिसके बाद जो है किसान एक बार फिर से सड़कों पर आने का प्रयास कर रहे।
और मैं समझता हूँ मैं किसान आज जागरूक हो गए हैं। कल की जो चिट्ठी चली है शायद वो पता नहीं सच है या झूठ है, मैं मानता हूँ शायद वो सच्चाई हो कि सरकार ने पुराने रेट को दोबारा रिवाइज किया है।
इससे पहले भी जिला उपायुक्त पार्थ गुप्ता को उन्होंने ज्ञापन सौंपा था, लेकिन उसके बाद कोई भी कार्रवाई नहीं की गई, जिसके बाद जो है आज यहाँ पर पहुंचे हैं।
और मैं जितने हमारे सरकार के आला वजीरों तक मैं अपनी बात पहुंचाना चाहता हूं कि सदा कायम नहीं रहेगी।
हमारे साथ तमाम लोग मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करना चाहेंगे, बातचीत करने का प्रयास करेंगे जिला अध्यक्ष सुभाष गुज्जर से क्या कुछ उनका कहना है।
और ये किसान अब खड़ा हो गया और बहुत जल्द, बहुत ही जल्द इतना बड़ा आंदोलन आपको देखने को मिलेगा जो आज तक किसी सरकार के समय में नहीं हुआ होगा।
हमारे सामने प्रदेश प्रवक्ता जो है साहिब सिंह गुज्जर भी मौजूद है, उनसे बातचीत करते हैं क्या कुछ उनका कहना है इस पूरी चीज़ों को लेके। आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहिएगा। आप सभी को जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं कि तमाम जो है आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर दरियाँ बिछ चुकी हैं और दरियों के साथ साथ आप सभी को जानकारी दे दें कि यहाँ पर जो है पूरे बढ़िया तरीके से जो है प्रदर्शन करने का काम किया गया है।
जो आज सरकार ने गन्ने का रेट पुराना घोषित किया है, जो सरकार के द्वारा चिट्ठी जारी की गई है, जिसमें सभी शुगर मिल के एमडीज को लिखी गई और जो कोऑपरेटिव शुगर मिल है उनके एमडीज को चिट्ठी लिखी गई और उसमें वही 355 और 362 जो पहले अर्ली और मिड और लेट में 5 रुपए का अंतर होता था, वो आज 7 रुपए का कर दिया और घटा दिया पिछले साल से।
आप सभी को जानकारी दे दें कि भारतीय किसान यूनियन के द्वारा गन्ने की जो है सरकार के द्वारा कीमतें नहीं बढ़ाई जा रही, उसके लिए एक विरोध प्रदर्शन किया गया था, जिसमें बताया गया था कि वो इस तरीके से शुगर मिल के नज़दीक जो है अपना 1 से 2 घंटे के लिए जो है नेशनल हाईवे को जाम करेंगे, ताकि जो है सरकार पर दबाव बन सके और वो किस तरीके से जो है उन पर दबाव कर प्राइसों में वृद्धि करना जा सके।
तो दोस्तों, ये सरकार आपको चेक कर रही है कि इस किसान को अपना हक लेना आता है, नहीं लेना आता है, या ये धमकियों से डर जाता है। अगर आप धमकियों से डरते हो तो वो देख लो, और नहीं डरते हो तो पुलिस प्रशासन खड़ा, हम भी खड़े हैं, जिस मर्जी गिरफ्तार कर लो, क्या दिक्कत है, ले चलो, आपकी जेलें छोटी पड़ जाएंगी, आपके पास इतनी व्यवस्था नहीं होगी कि आप सारे किसानों को अंदर कर दो।
मेरी सभी से अपील है, जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करते रहिएगा। आप सभी को जानकारी दे रहे हैं कि मौके पर जो है पुलिस प्रशासन के तमाम अमले मौजूद है और मौके पर डीएसपी कवलजीत यहां पर पहुंच चुके हैं। लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को मेंटेन करने के लिए, ट्रैफिक मैनेजमेंट को जो है करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए ट्रैफिक की तमाम पुलिस की टीमें यहाँ पर पहुंची हैं और कहीं ना कहीं शीत लहर काफ़ी चल रही है तो यहाँ पर वाटर कैनन भी रखे हुए हैं कि अगर स्थितियां बिगड़ती हैं तो कहीं ना कहीं मौके पर उसका भी प्रयोग किया जा सके।
अरे आप इनको भाव दे दो। ये आज क्या टेम्परेचर होगा, मैं समझता हूँ ज्यादा 10-12 डिग्री 8-9 डिग्री का टेम्परेचर होगा। उस तापमान के अंदर ये लोग आज सड़क पर बैठे हैं, जहां इन्होंने अपनी
मेरी सभी से अपील है, जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करते रहिएगा। डीएसपी राजीव की बात की जाए तो मौके पर डीएसपी राजीव भी यहाँ पर मौके पर मौजूद है। रूट को कहीं ना कहीं डाइवर्ट कर दिया गया है, रूट को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि जो कुछ लोग हैं वो दूसरे रूट से आते नजर आते हैं। मौके पर डीएसपीज जो है अपनी पूरी रणनीति बनाते नजर आते हैं और सफल प्रदर्शन करते हैं। मेरी सभी से अपील है, जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करते रहिएगा। आप सभी को जानकारी दे रहे हैं कि किस तरीके से गन्ने की ट्रॉलियों के साथ जो है रोकने का प्रयास किया जा रहा है और मौके पर तमाम जो है भारतीय किसान यूनियन के जिला अध्यक्ष की बात की जाए तो यहाँ पर मौजूद है और संयुक्त किसान सभा के लोग भी यहाँ पर मौजूद है।
वो परसेंटेज देख लो, ये सारी चीजों की महंगाई बढ़ रही है, तेल का रेट बढ़ रहा है, तो गन्ने का रेट कम क्यों?
मेरी सभी से अपील है, जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करें।
तो दोस्तों ये छोटा सा मुजाहरा है, शायद सारे साथियों तक ये सूचना भी नहीं पहुंची।
हमारे साथ साहिब सिंह गुज्जर मौजूद है। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे कि क्या कुछ पूरी जानकारी देना चाहेंगे कि किस तरीके से सरकार जो है रुकने का नाम नहीं ले रही है, गन्ने का दाम ही तो बढ़ाने के लिए मांगा है, पंजाब ने बढ़ा दिया, कहीं ना कहीं इन्हें नहीं लगता कि इन्हें बढ़ाना चाहिए?
साथी मेरी बात ध्यान से सुने जरा। भाई पिछले साल का जो 362 रुपए का रेट था वही रिवाइज किया सरकार ने। आपको मेरी बात समझ आ रही है? तो आज तगड़े हो लो, अब ये इतनी छोटी संख्या से काम नहीं चलेगा, डंडा भी उठाना पड़ेगा और लठ खाने भी पड़ेंगे और लठ मारने भी पड़ेंगे, क्योंकि हक ऐसे नहीं मिलता।
बड़े दुख की बात है, जब से ये लोग सत्ता में बैठे हैं, चोरों की औलाद, गोरों की औलाद कुर्सी पर बैठे हैं, तब से लेके देश का किसान, मजदूर, गरीब सड़कों पर बैठा हुआ है। और मैं कहना चाहूँगा खट्टर सरकार को, खट्टर सरकार आपने कहा था, आपका वादा याद दिलाना चाहता हूँ, आपने कहा था 7 लगते प्रदेश से ज़्यादा गन्ने का रेट देने का काम करूंगा।
ये सरकार ऐसा देने वाले नहीं है आप लोगों को। अगर इन लोगों को थोड़ी भी नैतिकता होती है, शर्म आती, तो ये गन्ने का रेट बढ़ाते और आप लोगों से बैठ के बातचीत करते।
7 लगते पंजाब ने सरकार ने 400 रुपये का लगभग गन्ने का रेट निकाल दिया और यहाँ पर आपने 362 पिछले वाले देने का काम किया और साथ में 2 महीने से पेमेंट रोकी हुई है किसानों की।
मैं बताइए क्या रास्ता है। और जो साथ में एक पंजाब की सरकार है, जब वो 20 रुपए बढ़ा सकती है, इसको क्या दिक्कत है?
ये बर्दाश्त नहीं होगा।
और उद्योगपतियों को देने के लिए इतने पैकेज, इतनी छूट, और किसान को देने के लिए उचित भाव भी नहीं।
और खट्टर साहब, आप कहा करते थे बड़े ईमानदार लोग हैं हम बहुत बदलने के लिए आए हैं।
तो दोस्तों मैं कहता हूं कि आप जागिए, और जहां तक मैं भाई ने
आप बदलने के लिए नहीं आए, आप गरीब मजदूर से बदला लेने के लिए आए हैं।
कहीं ना कहीं आज सर जाम किया गया है, लेकिन
बात करी मंडियों की और आड़तियों ये देखो वैसे तो धूल
देखिए, सड़क पर बैठने का जो हरियाणा,
है कि डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
चटानी है दोस्तों, आज आपने अपना हक लेकर रहना है, ऐसे थोड़ी लोग बैठे रहेंगे।
देखिए जो अभी बीच में बात आई थी, डीएसपी साहब ने कहा किसानों को अपने प्रधान को कि भाई मैं मुकदमा दर्ज करने का काम करूंगा।
क्या मांग रहे हैं हम? हम उचित भाव मांग रहे हैं। हम सारी
हाँ,
मेरी तो एक ही प्रार्थना है डीएसपी साहब, आपकी इतनी पावर नहीं है कि आप अपनी मर्जी से कुछ कर सको, सब कुछ
फसलों के हिसाब से जो आज का महंगाई का दर है उसी हिसाब से हम अपने गन्ने का रेट मांग रहे हैं। अगर आज सरकार ने
कौन से डीएसपी ने
सरकार की मर्जी से।
देखी जो प्रजातंत्र में तरीका है
इस तरीके की बात?
शायद डीएसपी का नाम नहीं पता, लेकिन इतना पता है मुझे, सरकार के आदेश के बिना कुछ भी नहीं होता।
लेने का, पहले वो तरीका अपनाया, जिले पे प्रदर्शन किया, मेमोरेंडम दिए, सरकार के अधिकारियों को बताया, जो आला वजीर थे उनको बताया कि जाइए सरकार से बात
यदि सरकार के आदेश है, एक नहीं दर्जनों मुकदमे दर्ज कर दीजिए, हमें इसका डर नहीं है। देश का किसान मजदूर किसान मुकदमों से नहीं डरता। यदि मुकदमों
साहिब
कीजिए और गन्ने का रेट बढ़वाइए।
से डर होता ये देश आज भी गुलाम होता।
जो आज का सिस्टम है, जो
जी
अंग्रेजों के सामने अंग्रेजों के कानून का विरोध किया।
आज का महंगाई दर है, उसके हिसाब से उसी अनुपात से हमें रेट दीजिए।
सर, अगला कदम क्या होगा आपका अगर सरकार
लेकिन सरकार ने सारी बातों को इग्नोर करके दोबारा उस चुप तरीके से एक चोर दरवाजे से वो जो पुराना रेट था पिछले साल का, उससे भी 2 रुपए कम करके और दोबारा वो रेट रिवाइज कर दिया।
अगला कदम हमारा यही है कि यदि आज किसानों को गन्ने का रेट नहीं दिया तो अगला कदम जो भी प्रदेश की हमारे किसान संगठन फैसला लेंगे उस फैसले को हम भरपूर से निभाएंगे और सड़कों पर बैठना पड़े सड़कों पर बैठेंगे, इनका घेराव करना पड़े तो इनका घेराव करने का काम करेंगे, लेकिन पीछे हटने वाले नहीं है।
और मैं समझता हूं कि हमारी लड़ाई सरकार से है, मिलों से हमारी लड़ाई नहीं।
और यही कहेंगे, हक से हक है, हक से ले जाएंगे, झपकते पलक से ले जाएंगे।
मिलों से लड़ाई जब होगी जब सरकार रेट तय कर देगी और मिल नहीं मानेंगे।
खट्टर साहब अभी तो गन्ना है, नहीं तो बना के डंडा तुम्हारे हलक से ले जाएंगे।
तो हमने सारी लड़ाई हमारी सरकार से है।
ये देश का किसान कमजोर नहीं है, अपना हक हलक से लेकर जाना
अगर सरकार रेट नहीं घोषित करती तो लड़ाई हमारी सीधी सरकार से थी और सरकार से ही रहेगी।
जी हाँ,
निकालना जानता है।
मेरा सभी अपने किसान साथियों, जो भी किसान साथी हैं और जो हमारे मेंबर हैं, जो हमारी अगुवाई करते हैं, उन सभी से अनुरोध है कि लड़ाई लड़ने का तरीका ऐसा बनना चाहिए प्रजातांत्रिक तरीके से कि हमारी लड़ाई सरकार से है, किसी भी, चाहे वो प्राइवेट शुगर मिल हो या कोऑपरेटिव शुगर मिल हो, अगर शुगर मिल की कोई व्यवस्था है तो हमारी शुगर मिल से है, वरना आज हमारी भाव से लड़ाई हमारी सीधी सरकार से है।
किसान कमजोर नहीं है, वो अपना हक लेना जानता है, ये कहा है साहिब सिंह गुज्जर ने। और कहीं ना कहीं आप सभी को जानकारी दे दें कि समस्त यहाँ पर जो है भारतीय किसान यूनियन के पदाधिकारी यहाँ पर बैठे हुए हैं और कहीं ना कहीं गन्ने के कम रेट के चलते जो है अपना प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। मौके पर बातचीत करने का प्रयास करेंगे सुभाष गुज्जर से, क्या कुछ उनका कहना है इस पूरे पूरे कार्य को लेकर।
तो दोस्तों, आज ये सांकेतिक
सर, प्रधान साहब, आज क्या कुछ कार्यक्रम है जिसका आयोजन किया
हमारा
जो हड़ताल है 1
गया है?
धरना आज 1 घंटे के लिए पूरे प्रदेश में है, भारतीय किसान के बैनर के नीचे, और 1 बजे हम रोड को खोल देंगे और आगे जो भी हमारे पदाधिकारी प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग में फैसला होगा।
घंटे की, वो प्रधान जी ने कॉल की थी। आज उसी के मद्देनजर सब साथी आए हैं और मैं भी अपना कर्तव्य निभाने के लिए आया हूँ। आगे की जो कार्रवाई होगी उसमें हम बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, तन मन
प्रशासन ने डराने धमकाने का भी काम
हाँ,
धन से
किया
यहाँ के जो बड़े अधिकारी हैं डीएसपी हेडक्वार्टर, उन्होंने मेरे को कहा भी आपके खिलाफ मामला दर्ज कर देंगे।
आपका क्या अपना साथ देंगे भाई, मैं भी तो किसान ही हूँ। जो पेमेंट रुकी उसका असर हमारे आड़ती के ऊपर भी आया।
मैं मामले से नहीं डरता, चाहे मेरे को अंदर कर दे।
और दोस्तों, कभी हम ये बखान नहीं करते, क्यों हमारा है चोली दामन का साथ।
पहले मैं किसानों की लड़ाई लड़ रहा हूँ, कोई मैं अपना पर्सनल काम नहीं कर रहा हूँ। और हर आदमी को अपनी आवाज़ उठाने का हक है, ये किसी की आवाज़
हम ये नहीं कहते चाहे हम कितने भी तंग हो, लेकिन आपकी
है?
दबा ही नहीं सकते।
तमन्ना आपके साथ चले हैं और साथ ही चलेंगे, कहीं भी
दबाव सरकार के द्वारा बनाया जाता है प्रशासनिक
हाँ,
आपकी पीठ नीचे लगने नहीं देंगे।
अधिकारियों के।
सरकार के द्वारा बनाया गया है या उसने पर्सनल खुद होगा मेरे से, वो अलग बात है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन आज के दौर में जो हमारा राजनीतिक प्रवेश है, उसमें जब हमने ऐसे लोगों को भेजा,
हम अपने आंदोलन के रोड जाम
डरेंगे नहीं, डटेंगे,
जब वो सत्ता का हिस्सा बन जाते हैं, उन्हें तो नहीं होता, क्योंकि वो फायदा सारा सरकार से उठा लेते हैं और जाते हैं उनके मुंह पे टेप लग जाती है।
डटे रहेंगे, ना डरेंगे ना डटे रहेंगे। और अगर रोड जाम करने का दोबारा कॉल आती है रेलवे रोकने की, हम वो भी करेंगे, किसी कीमत पर डरेंगे नहीं।
और जब विपक्षी होते हैं तो बड़े लच्छेदार भाषण देते हैं, हम आपके लिए ये सहूलत देंगे, हम आपको ये रेट दिलवाएंगे, लेकिन जब वो सत्ता का हिस्सा बन जाते हैं उसके बाद वो लोग भूल जाते हैं, अरे तुम कहाँ से आए हो, किन लोगों ने तुम्हें यहाँ भेजा है।
यहाँ तो हमारे साथ थे सुभाष गुज्जर, जिन्होंने कहा डरेंगे नहीं बल्कि डटेंगे, और डटने के साथ साथ धरातल से जुड़े व्यक्ति हैं और हमेशा भारतीय किसान यूनियन के साथ किसानों की आवाज बनते हुए, किसानों के मसीहा बनते हुए यमुनानगर से नजर आते हैं।
तो दोस्तों, आज से जागरूक बनिए और फैसला कीजिए कि आज के बाद ऐसे लोगों को आप, चाहे वो लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो, कोई भी हो, ऐसे निकम्मे लोगों को कभी भी वहां नहीं भेजने का काम करोगे जो आपके हकों की रक्षा ना कर सके।
मेरी सभी से अपील है, जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करते रहिएगा। और भारतीय किसान यूनियन की बात की जाए तो शहरी इकाई के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, जिन्होंने कुछ दिन पहले नगर निगम यमुनानगर के बाहर प्रदर्शन भी किया था।
जो कलम आपने दी है कानून बनाने के लिए, वो ऐसी कलम उस आदमी के हाथ में ना दे जो आपके हितों पर सीधा कुठाराघात करे।
मेरी सभी से अपील है, जो भी इस वीडियो को देख पा रहा था शेयर जरूर करते रहिएगा। तो आप सभी को जानकारी दे दें कि भारतीय सरकार से भी बातचीत करने का प्रयास करेंगे।
तो आप साथियों, आप सभी ने मेरी बात सुनी, आप सभी का धन्यवाद।
तो हम उस हमको दे दीजिए इजाजत, बने रहे IBN24 के साथ।
मेरे मुख से कोई शब्द के
नमस्कार।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।